भारत एक ऐसा देश है जो कि कई रहस्यों और चमत्कारों से भरा पड़ा है। यहाँ कई ऐसे धार्मिक स्थल है जिनके रहस्यों का खुलासा आज तक विज्ञान भी नहीं कर सकी है। वहीं उन्हीं में से एक है राजस्थान का सबसे प्रसिद्ध मंदिर, करणी माता का मंदिर, जो कि अपने आप में कई रहस्य समेटे हुए हैं। यह मंदिर बीकानेर से करीब 30 किलोमीटर दूरी पर देशनोक में स्थित एक ऐसा हिंदू मंदिर है, जिसमें पच्चीस हजार से भी ज्यादा चूहे हैं, इसलिए इसे चूहों का मंदिर भी कहा जाता है। राजस्थान के इस अनूठे मंदिर में चूहों को दूध, लड्डू एवं अन्य पकवानों का भोग लगाया जाता है एवं मंदिर में आने वाले श्रद्धालुओं को चूहों का झूठा प्रसाद वितरित किया जाता है। ऐसी मान्यता है कि करणी माता के दर पर आने वाले सभी भक्तों की मनोकामनाएं पूर्ण होती है और मनवांछित फल मिलता है। चलिए जानते हैं करणी माता मंदिर का इतिहास, इसमें रहने वाले चूहों की वजह एवं इससे जुड़े कुछ रोचक एवं अनसुने तथ्यों के बारे में। कई रहस्यों से भरा राजस्थान का अनूठा करणी माता मंदिर। करणी माता मंदिर का निर्माण व इतिहास। राजस्थान के बीकानेर में स्थित यह प्रसिद्ध मंदिर करणी माता को समर्पित है। इस मंदिर का निर्माण 20वीं शताब्दी में बीकानेर रियासत के महाराजा गंगा सिंह ने करवाया था। ऐसा माना जाता है कि माता करणी बीकानेर राजघराने की कुलदेवी हैं। दरअसल माता करणी को मां दुर्गा का साक्षात अवतार माना जाता है। वे एक बेहद बुद्धिजीवी एवं ज्ञानी महिला थी। करणी माता तेरह सौ सतासी ईस्वी में एक शाही परिवार में रिद्धबाई के नाम से जन्मी थी। उनकी शादी किपजी चारण से हुई थी, लेकिन विवाह के कुछ समय पश्चात ही माता करणी का संसारिक मोहमाया से मन उब गया। फिर उन्होंने अपने पति किपोजी चारण की शादी अपने ही छोटी बहन गुलाब से करवा दी और एक तपस्वी की तरह अपना जीवन व्यतीत करने का फैसला लिया। इस दौरान उन्होंने खुद को मां जगदम्बा की भक्ति में पूरी तरह समर्पित कर दिया। वहीं उनके धार्मिक काम और चमत्कारी शक्तियों की वजह से उनकी ख्याति आसपास फैल गई। लोग उनका काफी आदर और सम्मान करने लगे एवं दुर्गा मां का अवतार मानकर उनकी आराधना करने लगे। करीब एक सौ इक्यावन साल तक जीवित रही थी करणी माता। इतिहासकारों का मानना है कि राजस्थान में प्रसिद्ध करणी माता करीब एक सौ इक्यावन साल तक जिंदा रही थी। वहीं जहां आज ये प्रसिद्ध मंदिर स्थित है, वहां बनी एक गुफा में करणी माता अपनी इष्ट देव की आराधना करती थी। वहीं आज भी यह गुफा करणी माता मंदिर के परिसर में स्थित है। करीब एक सौ इक्यावन सालों तक जीवित रहने के बाद पंद्रह सौ अड़तीस ईस्वी में करणी माता ज्योतिर्लीन हो गई थी, जिसके बाद करणी माता की मूर्ति को इस गुफा में स्थापित कर दिया गया।
फिर बाद में बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह ने करीब यहाँ करणी माता का मंदिर बनवाया दिया था। वहीं आज इस मंदिर से हजारों भक्तों की आस्था जुड़ी हुई है। करणी माता मंदिर की शानदार संरचना एवं आरक्षक बनावट। राजस्थान के बीकानेर में स्थित एक शानदार मंदिर राजपूत और मुगल वास्तु शैली का इस्तेमाल कर बनवाया गया है। करणी माता का मंदिर संगमरमर के पत्थरों से बना हुआ है। यह मंदिर देखने में काफी आकर्षक और सुंदर है। इस मंदिर की दीवारों पर की गई खूबसूरत नक्काशी इस मंदिर की सुंदरता पर चार चाँद लगाती है। इसके साथ ही मां जगदम्बा की साक्षात अवतार माने जाने वाली करणी माता के मंदिर में बने खिड़की, दरवाजों और दीवारों में बेहतरीन कारीगरी की गई है, जो कि देखती ही बनती है। हिंदुओं की धार्मिक आस्था से जुड़ा इस प्रसिद्ध मंदिर के दरवाजे को बीकानेर रियासत के महाराजा गंगा सिंह ने चांदी का बनवाया था। इस मंदिर पर रखा सोने का छत्र और चूहों के भोग के लिए रखी चांदी की विशाल पारात भी मंदिर के मुख्य आकर्षण है। इस मंदिर की धार्मिक मान्यताओं और इसकी खूबसूरती को देखने दूर दूर से लोग यहाँ आते हैं और करणी माता का आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। करणी माता मंदिर में चूहों से जुड़ी धार्मिक मान्यताएं। राजस्थान में करणी माता के प्रसिद्ध मंदिर में पच्चीस हजार से भी ज्यादा चूहे हैं। मंदिर में इन चूहों से कई रहस्य और धार्मिक मान्यताएं जुड़ी हुई हैं। ऐसा कहा जाता है, ये चूहे राजस्थान की माता करणी के वंशज हैं। इन मंदिर में चूहों की संख्या इतनी ज्यादा है कि यहाँ दर्शन के लिए आने वाले भक्तों को माता करणी मंदिर के प्रमुख प्रतिमा पर पहुँचने के लिए अपने पैर घसीटते हुए पहुँचना पड़ता है। ऐसी मान्यता है कि अगर एक भी चूहा भक्त के पैर के नीचे आकर घायल हो जाता है तो अशुभ माना जाता है, और यदि गलती से किसी चूहे की मृत्यु हो जाती है उसी जगह पर एक चांदी का चूहा बनाकर रख दिया जाता है। वहीं अगर करणी माता के मंदिर में दर्शन करने आने वाले भक्तों को सफेद चूहे के दर्शन होते हैं तो इसे काफी शुभ माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि सफेद चूहे के दर्शन मात्र से ही भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। यहाँ के चूहों को काबा के नाम से जाना जाता है। ये हजारों चूहे करणी माता के मंदिर में संध्या वंदन एवं मंगला आरती के समय बिलों से बाहर आते हैं। वहीं राजस्थान के इस प्रसिद्ध करणी माता के मंदिर में दर्शन के लिए आए भक्तगण इन चूहों भोग लगाते हैं एवं इनका जूठा प्रसाद भी ग्रहण करते हैं। बीसवीं शताब्दी में बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह के द्वारा निर्मित इस प्रसिद्ध करणी माता मंदिर को चूहों की ज्यादा संख्या होने की वजह से इसे मूषक मंदिर या फिर चूहों का मंदिर भी कहा जाता है। हजारों की तादाद में भी चूहे होने के बावजूद नहीं आती दुर्गंध एवं नहीं फैलती बीमारी। मां जगदम्बा का साक्षात अवतार माने जाने वाली राजस्थान का प्रसिद्ध करणी माता मंदिर में हजारों की तादाद में चूहे हैं। यहाँ तक कि यहाँ भक्तों को पैर जमीन पर घसीट कर चलना पड़ता है, लेकिन फिर भी यहाँ चूहों की किसी तरह की दुर्गंध नहीं आती है। साथ ही आज तक इन चूहों से किसी भी तरह की बीमारी नहीं फैली है।
जबकि आमतौर पर चूहे आम जनता के लिए काफी खतरनाक होते हैं, इनसे प्लेग जैसी जानलेवा बीमारी फैलती है। वहीं आश्चर्य की बात तो यह है कि इस मंदिर में पहले प्रसाद चूहों को चढ़ाया जाता है और फिर उनका जूठा प्रसाद यहाँ आने वाले भक्तों को वितरित किया जाता है। बता दें कि आज तक कोई भी भक्त चूहों का जूठा प्रसाद खाकर बीमार नहीं पड़ा है। करणी माता के वंशज माने जाते हैं ये चूहे। माँ जगदम्बा का साक्षात अवतार माने जाने वाली राजस्थान की प्रसिद्ध करणी माता मंदिर में रहने वाले हजारों चूहों से कई रहस्य जुड़े हुए हैं। इस माता मंदिर में रहने वाले चूहों को करणी माता की संतान या वंशज बताया जाता है। इससे जुड़ी कथा के मुताबिक एक बार करणी माता का सौतेला बेटा लक्ष्मण, जो कि उनके पति किपोजी चारण और उनकी छोटी बहन गुलाब का पुत्र था, वह कोलायत में बने हुए एक सरोवर में पानी पीने की कोशिश के दौरान डूब गया और उसकी तुरंत मृत्यु हो गई। वहीं जब ये बात करणी माता को पता चली तो तब उन्होंने मृत्यु के देवता यमराज की कठोर तपस्या कर अपने सौतेले बेटे को फिर से जीवित करने की प्रार्थना की, लेकिन पहले तो यमराज ने लक्ष्मण को फिर से जीवित करने के लिए मना कर दिया, लेकिन बाद में उन्होंने करणी माता की कठोर आराधना से प्रसन्न होकर उनके सौतेले पुत्र लक्ष्मण को फिर से जीवित कर दिया। इसलिए करणी माता के मंदिर में इन चूहों को मां का बेटा माना जाता है। इसके अलावा मंदिर में इन चूहों से जुड़ी अन्य लोककथा के मुताबिक एक बार करीब बीस हजार सैनिकों की विशाल सेना बीकानेर के पास स्थित देशनोक पर हमला करने के उद्देश्य से आए, जिसके बाद देशनोक की सुरक्षा के लिए करणी माता ने अपनी चमत्कारी शक्ति और प्रताप से इन सैनिकों को चूहा बना दिया और उन्हें अपनी सेवा में रख लिया था। ऐसा माना जाता है कि तब से ये चूहे बेटे के रूप में करणी माता की सेवा कर रहे हैं। करणी माता मंदिर दर्शन का समय। वैसे तो यह मंदिर श्रद्धालुओं के लिए सुबह साढ़े चार बजे से रात दस बजे तक खुला रहता है, लेकिन सुबह पाँच बजे मंगला आरती और सायं सात बजे आरती के समय चूहों का जुलूस तो देखने लायक होता है। कैसे पहुंचे करणी माता मंदिर? राजस्थान के इस प्रसिद्ध तीर्थस्थल माता करणी के दर्शन के लिए दूर दूर से भक्तगण आते हैं। ये बीकानेर से करीब 30 किलोमीटर की दूरी पर देशनोक में स्थित है। Deshnok railway station Bikaner Jodhpur rail मार्ग पर स्थित है, जहां से राजस्थान के आसपास के इलाके काफी अच्छी रेल सुविधा से जुड़े हुए हैं। वहीं करणी माता मंदिर तक पहुंचने के लिए बीकानेर से कई बेहतरीन बस और टैक्सी सेवाएं भी उपलब्ध हैं। इसके साथ ही यहां श्रद्धालुओं के रहने और भोजन के लिए भी काफी अच्छी धर्मशालाएं बनी हुई हैं। राजस्थान के प्रसिद्ध करणी माता के मंदिर में साल में दो बार नवरात्रों के दौरान मेला भी लगता है।
इस दौरान इस मेले को देखने दूर दूर से लोग आते हैं। इसके साथ ही लोग यहाँ मुंडन करवाने एवं अन्य मनौतियों को लेकर यहाँ आते हैं एवं करणी माता का आशीर्वाद लेते हैं। मुझे आशा है कि आपको मेरे वीडियो में साझा की गई जानकारी पसंद आई होगी। कृपया लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।